खतरों के खिलाड़ी या फिर नच बलिए, हो गई ना एक टफ चॉइस। अब Rahul Vaidya के सामने भी जब ये टफ चॉइस आई तो उन्होंने किसको चूज किया है, चलिए बताती हूँ इस वीडियो के अंदर। Hello, this is Lisa Gangwani. एक खतरों के खिलाड़ी और नच बलिए ऑलमोस्ट सिमिलर टाइम पर आने वाला है और दोनों ही शोज, दोनों ही रियलिटी शोज को लेकर काफी ज्यादा बज़ क्रिएटेड है, क्योंकि बिग बॉस के काफी सारे कंटेस्टेंट्स को अप्रोच किया गया है इन शोज में आने के लिए। अब नच बलिए में तो जोड़ियां आ सकती हैं, तो Rahul Vaidya और दिशा परमार के पास ये ऑफर पहुंचा था, ये ऑफर पहुंचा था रुबीना और अभिनव के पास भी, ये ऑफर जो है पवित्रा और एजाज के पास भी पहुंचा था, ऐसी खबरें आ रही थी, लेकिन फिर पवित्रा ने इस चीज को डिनाई किया था। तो नच बलिए में इन जोड़ियों के पास ऑफर पहुंचा था, जिनमें से किन्होंने कंफर्मेशन दिया है ये अभी तक कंफर्म नहीं हो पाया है। हालांकि पवित्रा ने साफ बोला है that if she gets this offer कि उनको नच बलिए में आना है तो वो बिल्कुल भी डिनाई नहीं करेंगी, क्योंकि एजाज हर Baliye is such a good dancer. अब बात आई Rahul Vaidya की, तो उनके पास भी इन दो शोज के ऑफर पहुंचे कि खतरों के खिलाड़ी भी आप कर सकते हैं या फिर नच बलिए कर सकते हैं, दोनों ही क्योंकि ऑलमोस्ट सिमिलर टाइम पर शूट होने हैं। तो यहाँ पर Rahul Vaidya ने खतरों के खिलाड़ी को चूज किया है ओवर नच बलिए। जी हाँ, खतरों के खिलाड़ी का जहाँ इलेवेंथ सीजन आना है, वहीं नच बलिए का ये टेंथ सीजन होगा और Rahul Vaidya ने खतरों के खिलाड़ी को चूज कर लिया है, जहां पर वो एज अ सोलो कंटेस्टेंट जाएंगे। वो शायद अपनी बलिए के साथ अभी तक स्टेज पे आने के लिए तैयार नहीं है, या फिर शायद खुद को डांस में कच्चा समझ रहे हैं Rahul, क्योंकि हमें तो नहीं लगता कि वो बिल्कुल भी कच्चे हैं। तो Rahul, we wanted to see you in both the shows, लेकिन चलिए अगर आपने खतरों के खिलाड़ी को चूज कर ही लिया है, उस पर कंफर्मेशन की मोहर लगा ही दी है, तो we are equally excited. लेकिन मजेदार बात पता है क्या है, खतरों के खिलाड़ी में निकी तंबोली का भी कंफर्मेशन हो चुका है, वरना एक बार मतलब यानी कि एक बार फिर से निकी और Rahul की बॉन्डिंग देखने को मिलेगी या फिर लड़ाई देखने को मिलेगी, we don't know, but we are very excited. क्या कहना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर जरूर लिखकर बताइएगा और हमारे साथ जुड़े भी रहिए क्योंकि और भी कई सारी खबरें हैं लगातार आप तक पहुंचाएंगे।